दोस्तो आज हम बात करेंगे Candid Dusting Powder के बारे में इस पाउडर के क्या फायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं और इसे किस प्रकार से लगाया जाता है तो इन सबी बातों को आज हम इस वीडियो के मात्यम से आपको बताएंगे तो आपने ये वीडियो पूरा देखना है और पूरी जानकारी लेनी हैं दोस्तो Candid Powder आता है क्लैन मार्क फार्मसोटिकल का और इसका प्राइज होता है 75 पे 50 ग्राम की पैकिंग का और इसका फार्मूला होता है, सॉल्ट होता है Clotrimazole Dusting Powder 1% दोस्तो ये एक Antifungal Powder के रूप में इसका इस्तिमाल किया जाता है और जो गर्मी में पसीने की बज़े से घमोरिया निकलाती है उसके लिए भी ये बहुत effective होता है और इसका result भी बहुत fast होता है बहुत जल्दी ही ये अराम कर देती है पसीने की बज़े से पूरे शरीर में खुझली होना या वैसे खुझली होना Fungal Infection की बज़े से और दाद खाज खुझली होना उस पर भी इस Powder का इस्तिमाल किया जाता है और दोस्तो इस Powder को जो पैरों के बीच में उंगलियों के बीच में पैरों की उंगलियों के बीच में जो फंगर इंफेक्शन हो जाती है दाद हो जाती है खुझली हो जाती है तो उसमें भी इस पाउडर को लगाया जाता है और जांगों के बीच में दाद खाज खुझली पसीने की बज़े से जो इंफेक्शन हो जाती है लाल स्किन हो जाती ह उसके उपर भी इस पाउडर का इस्तमाल किया जाता है अगर आपको भी ऐसी कोई प्राब्लम है पूरे शरीर में खुजली हो रही है या फिर घमोरियां है या फिर उंगलियों के बीच में या जांगों के बीच में इनिफेक्शन हो गया है बहुत तेज खुजली हो रही है तो आप इस पाउडर का बिल्कुल इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो महलाओं और पुर्षों के गुपत अंगों में जो इनिफेक्शन हो जाती है दाद, जलन, खुजली तो उसमें भी इस पाउडर का प्रियोग किया जाता है दोस्तो इसे सुबह शाम लगाया जाता है नहाने के बाद और रात को सोने से पहले वैसे इसका कोई खास साइड एफेक्ट तो नहीं देखने को मिलता है अगर फिर भी लगाने वाली जगा पर जलन होती है, खुजली होती है या फिर जगा लाल हो जाती है तो आप इसे तुरंद बंद करके डॉक्टर की सलाह जरूर लें तो दोस्तो उमीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शियर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद